तो बड़ी कबर इस वक्त साथ जून को एंडिये सुन सत्य दल की बैठर कि जो जानकारी दिली से इस वक्त सामें आती हुई पंडरे छोटे बड़े दल समर्थन देंगे और ये सूत्र कह रहे हैं साथ जून को सरकार बनाने का दावा जो है वो रखा जाएगा और इसे लेकर मोदी संसद्य दल के नेता चुने गए हैं ये बड़ी जानकारी सामने आती हुई तो पुदारमंजी आवास पर बैठक खत्म हो चुकी है और ऐसे में जो बड़ी जानकारी सामने आ रहे हैं साथ जून को पांच बजे एंडिये नेताओं को बुलाया गया है 15 छोटे बड़े दल समर्थन देंगे राष्ट्रती पती भवन से शामपार से साथ बचे का जो वक्त है वो बताया जा रहा है दिया गया है एंडिये ने नरेंद्र मोदी को सर्व सम्मती से नेता चुना है राष्ट्रपती से मिलेंगे एंडिये के सभी सहयोगी दल जो बड़ी खबर सामने आ रही है इस वक्त एंडिये नेताओं को बुलाया गया है जी आई एक्स्क्लूसिट तस्वीरे उस बैटर की जो बैटर खत्म हो चुकी है और राष्ट्रपती ने एंडिये नेताओं को बुलाया है जो बड़ी जानकारी सामने आ रही है 7 जून को 5 बजे एंडिये नेताओं को बुलाया गया है 15 चोटे बड़े दल समर्थन जो है वो देने वाले हैं राश्ट्रपती भवन से वक्त की भी जानकारी सामने आती हुई कि 5-7 बजे के बीच का वक्त कुछ बताया जा रहा है जब निमंत्रण दिया गया, मंंत्रण दिया गया है राश्ट्रपती से मिलेंगे NDA के सभी सहियों की दल इस दोरान 7 जून की तारीक जब NDA संसद्य दल की बैठक भी और इस बैठक में 15 छोटे बड़े दल जो हैं वो समर्थन देंगे हलाकि ये समर्थन एक तरीके से सभी दलों की तरफ से दे दिया गया है लेकिन जिस प्रक्रिया की बात होती है उस प्रक्रिया के तहत ये माना जा रहा है कि 7 जून को ये तारीक जब NDA की तरफ से आना की मोदी को संसद्य दल का नेता चुल लिया गया है और जो तारीक तै कर दी गई है वो 7 जून की है जब NDA संसद्य दल की बैठक होगी और उस बैठक के बाद जो बड़ी जानकारी सामने आ रही है नई सरकार को लेकर सबसे बड़ी खबर इस वक्त की अपने दर्शकों को बता दें नई सरकार को लेकर सबसे बड़ी खबर जहां सरकार बनाने की कवायद एक तरफ बेखतेज हो चुकी है साथ जून को एंडिये संसेद्य दल की बैठक और एंडिये ने मोदी को अपना संसेद्य दल का नेता भी चुलिया है सुब़े 11 बजे एंडिये संसेद्य दल की बैठक होगी और हमारे साथ इस वक्त दिली समवादाता पवन गौड जोड़ चुके हैं पवन एक बड़ी जानकारी और बड़ी तेजी से राजनिति घटना करम बदलता हुआ भी अब ये कहा जा रहा है कि साथ जून को सुब़े 11 बजे संसेद्य दल की बैठक होगी देकि जाहिर तोर पर अपसे थोड़ी देर पहले जो प्रधानमंतरी आवास पर NDA घटक दलों की बैठक होई उसमें तीन बड़े फैसले लिए गए सबसे पहला फैसला जो था कि सभी जो घटक दल है उन्होंने अपना समर्थन पत्र जो है कि वो NDA के साथ NDA घटक दल सब एक साथ है और प्रधानमंतरी नरिंद बोदी के निर्तुत में वो सरकार बनाने को फिर से तयार है दूसरा जो था वो सभी NDA घटक दलों ने प्रधानमंतरी नरिंद बोदी को सर्वसमती से अपना नेता चुल लिया है यह भी इस बठक के अंदर हुआ और तीसरी बात जो है वो NDA घटक दलों के साथ में जो है बीजेपी से तीन बड़े नेता जो है वो बातचीत करेंगे किस तरह से घटक दलों के जो दल है उनको शामिल किया जाएगा किस तरह से एकमोडेट किया जाएगा बीजेपी अध्यक जेपी नड़ा ग्रहमंतरी हमिशा रक्षा मंतरी राजना सिंग जो है वो बीजेपी की तरफ से तमाम घटक दलों के सहयोगियों के साथ बातचीत करेंगे निगोशेसिंस करेंगे चाहे वो जेडियू की बात हो टीडीपी की बात हो लजेपी की बात हो हम की बात हो अरेलडी की बात हो अपना दल एस की बात हो किस पार्टी को कौन-कौन सा मंतराले मिलना है कितनी कैबिनेट सीटे मिलनी है कितने राजमंतरी बिनने है किस पार्ट मोदी को बीजेपी संसदी दल का नेता चुना जाएगा वो बेठक खतम होने के बाद में तकरीवन दो वजे के आसपास NDA के संसदी दल की बेठक होगी उसमें तमाम NDA के सांसस शामिल होंगे उनके साथ-साथ जो NDA शासित राज्यों के मुख्यमंतरी और उप मुख्यमंतरी जो हैं वो इस बेठक में शामिल होंगे उसके बाद में NDA जो है सर्वसमती से अपने घटक दल का जो नेता जो है वो प्रधानमंतरी को चुनेगा और उसके बाद में तकरीवन पांच बजे के आसपास राजपती भवन से पांच बजे से साथ बजे का समय दिया गया है मुलाकात के लिए तो तमाम जो NDA घटक दल की जो सहयोगी दल है वो राजपती भवन जाएंगे और राजपती भवन में जाकर सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे तो आज की बठक के बात में ये कापी सारी चीजें सामने निकल कर आ रहा हैं अब और आठ तारीकों प्रदानमंत्री नरेंद मोदी तीसरी बार प्रदानमंत्री पद की शबत लेने जा रहा हैं यानि कि आज की बठक के बात बहुत सारी इस्तिती जो है इस पश्ट हो गई है हलांकि चुकि बीजेपी अकेले समय सरकार बनाने की पोजीशन में नहीं है तो गठवंदन के सयोगों को उनको एकमोडेट करना पड़ेगा तो इसमें जो बार्गेणिंग जो होगी अब तक बीजेपी जो है वो अपनी शर्तों के अधार पर अपने हिसाब से मंत्रिमंड का बतवारा किया करती थी गठवंदन के सयोगों को भी उसके साब से ही सरकार में शामिल किया जाये घार लेकिन जो समर्थन की बात कहीं जारी जहसे हैं यह साब कहरें प्रस्ताव में कितने दलों ने हसाक्षर कियें कि इसकी कोई जानकारी मिल पारी है लिए जितने भी दल जो NDA के सहयोगी हैं उन सबने सर्व सम्मति से यह प्रस्ताव पास किया चाहे जिसमें चाहे वो जेडियू हो, जेडियाइस हो, शिवसेना हो, अपना दल एस हो, चाहे वो चराग पासवान की लोग जनसती पार्टी राम बिलास हो यह तमाम जो दल आज की बैठक में शामिल हुए थे, उन सबने सर्व सम्मति से अपना समर्थन पत्र बीजेपी अध्यक्ष को सौपा और उसके बाद में एक प्रस्ताव एंडिये की बैठक में लाया गया, जिसमें प्रधानमंतरी नरिद बोधी को एंडिये का सर्व सम्मति से नेता चुना गया